इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बिना दवाइयों के आप हाई बीपी को कैसे नॉर्मल ला सकते हैं। अगर आप लहसुन सुबह खाली पेट रेगुलरली खाते हैं एक या दो कली, तो ये भी आपका ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करेगा। लहसुन आपका systolic blood pressure about seven to nine millimetre H G कम करता है और डायस्टोलिक प्रेशर यानी नीचे वाला ब्लड प्रेशर आपको four to six M M H G कम करता है। इलायची भी आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में काफ़ी इफेक्टिव है। 2009 में एक स्टडी भी हुआ है कि अगर आप तीन ग्राम इलायची दो डोज में डिवाइड करके 12 हफ्तों तक रेगुलरली लेते हैं तो ये आपके ब्लड प्रेशर को कम कर देगा। इलायची आप चाय में डाल के भी पी सकते हैं या ओट्स में डाल के आप खा सकते हैं या आप नॉर्मल एक गिलास पानी में इलायची डाल के भी पी सकते हैं। तीसरा है करी पत्ता। करी पत्ता is also a very effective remedy for hypertension. करी पत्ता में सॉल्ट सोडियम कम होता है और पोटेशियम ज़्यादा होता है। और जो फूड्स हैं जिसमें पोटेशियम ज़्यादा होता है वो बीपी को कम करता है। और करी पत्ता को खाना बहुत आसान है, आप ऐसे भी खा सकते हैं या अपने खाना जो बना रहे हैं उसमें डाल दीजिए और आराम से खाइए। करी पत्ता से खाने का आपका स्वाद भी बढ़ता है और आपका बीपी भी कम हो जाएगा। चौथा है सेलेरी। सेलेरी भी आपका ब्लड प्रेशर कम करता है। सेलेरी में एक फाइटोकेमिकल कंपाउंड होता है थ्री एन ब्यूटाइल फ्थैलाइड, जो आपके हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। सेलेरी को आप कच्चा भी खा सकते हैं या इसको पका के भी खा सकते हैं और इसका जूस भी पी सकते हैं। फिर चॉकलेट्स तो आप सबको पसंद होगा। अगर बीपी कम करना है तो आप डार्क चॉकलेट खाइए। डार्क चॉकलेट में फ्लेविनॉइड्स होता है जो आपको नाइट्रिक ऑक्साइड प्रोड्यूस करता है। और नाइट्रिक ऑक्साइड क्या है, वैसोडाइलेटर है, आपको ब्लड वेसल्स को रिलैक्स कर देगा, डायलेट कर देगा, जिससे आपका हाई ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा। बस ये है कि आप बहुत ज़्यादा ना खाएं क्योंकि इसमें शुगर भी होता है। बनाना भी रेगुलर खाने से ब्लड प्रेशर आपका कंट्रोल में रहेगा। वैसे कहते हैं कि अब banana a day keeps high blood pressure at bay. अब केले में ऐसा क्या है कि जिससे आपका ब्लड प्रेशर कम होगा, तो इसमें पोटेशियम है। इसमें इसकी हाई पोटेशियम कंटेंट की वजह से ये सोडियम बैलेंस को मेंटेन करता है और इसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर कम रहेगा। जैसा मैंने पहले बता रखा कि पोटेशियम रिच फूड से ब्लड प्रेशर कम होता है, तो केले के अलावा हाई पोटेशियम रिच फूड्स जैसे sweet potatoes, avocados, spinach, beans, ये भी खाने से आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा।
लेकिन इनका इंटेक लिमिटेड रखें। और अगर आपको किडनी का प्रॉब्लम है तो आपको पोटेशियम रिच फूड्स कम लेना है, ज़्यादा नहीं लेना, और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें।
ये सब खाने के साथ अगर आप फिजिकल एक्टिविटी रखते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर और जल्दी कंट्रोल में आएगा। और फिजिकल एक्टिविटी भी दो प्रकार का होता है, एरोबिक एक्सरसाइजेज और दूसरा होता है रेजिस्टेंस एक्सरसाइजेज यानी weight strengthening exercises. Aerobic exercises में वॉकिंग है, जॉगिंग आप कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, या आप स्पोर्ट्स खेल सकते हैं जैसे बैडमिंटन है, फुटबॉल, क्रिकेट, कुछ भी खेल सकते हैं। रेजिस्टेंस एक्सरसाइजेज में जैसे जिम जाने की ज़रूरत नहीं, घर पे भी आप पुशअप्स मार सकते हैं। और अगर आप जिम जाते हैं तो वेट स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेज कर सकते हैं। तो बेस्ट कॉम्बिनेशन होता है एरोबिक एक्सरसाइजेज और वेट स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज का, जैसे डम्बल मारना। लेकिन अगर आप वेट स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो एटलीस्ट एरोबिक एक्सरसाइजेज ज़रूर कीजिए, जैसे वॉकिंग, जॉगिंग, ये तो आसान है, ये कर सकते हैं आप। आपको प्रोसेस फूड्स को अवॉइड करना है, जैसे फ्रेंच फ्राइज़, बर्गर, पिज़्ज़ा या कोल्ड ड्रिंक, इनको अवॉइड करना है।
अगर आपका वेट ज़्यादा, आप ओवर वेट है, ओबीज़ हैं, तो आपको अपना वेट रिडक्शन भी करना है। वेट रिड्यूस करने से भी आपका बीपी कंट्रोल में आ जाएगा। फिर आपको अपने खाने में नमक की क्वांटिटी को कम करना है। द अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन ये रिकमेंड करता है कि अगर High Blood Pressure की प्रॉब्लम है तो एक दिन में आप 1500 मिलीग्राम से ज़्यादा सॉल्ट ना लें। यानी अब ऊपर से सॉल्ट लेना तो बिल्कुल बंद कर, जैसे आप सैलेड्स में या अंडे खा रहे हैं ऊपर से नमक ना लें, सब्जी में जो थोड़ा नमक डालता है बस वही खा सकते हैं आप। बीपी कंट्रोल रखने के लिए अल्कोहल भी आपको अवॉइड करना है और टोबैको, निकोटीन, स्मोकिंग भी आपको बंद करना है, क्विट करना है। स्ट्रेस रिडक्शन, स्ट्रेस रिडक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए। इसके लिए आप regularly deep breathing exercises, meditation और योगा करें, जिससे आपका स्ट्रेस लेवल कम होगा, आपको नींद अच्छी आएगी और इससे आपका बीपी कंट्रोल होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को जितने अपने फ्रेंड्स या फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए। Thank you.